स्वरा भासकर बॉलीवुड की उनिक ट्रेस में से एक हैं जो बेबाग तरीके से हर मुद्दे पर अपनी राय रखती हैं बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाने के लिए स्वरा भासकर को काफी मेहनत करनी पड़ी यही नहीं कई जगे तो उन्हें रिजेक्ट पी कर दिया गया मामी मुंबई फिल्मोट सब में पहुची स्वरा भासकर ने कहा की फिल्म इंडिस्ट्री में अपने लुप की वजह से हर किसी को कभी ना कभी रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है वरना लोग मीकप पर इतना पैसा क्यूंँ खर्च करते स्वरा ने आगे कहा की यह सब लोगों की सोच को दिखाता है मैं जब मुंबई आई थी तो पहली मुलाकात में एक डाइरेक्ट ने मुझसे कहा की आप बहुत बुधिमान दिखती है उन्होंने मुझे काम देने से मना कर दिया मैं इसका मतलब नहीं समझ पाई हूँ अब मैं ऐसी बातों पर ध्यान नहीं देती हूँ और केवल अपने काम से मतलब रखती हूँ वक फ्रंट की बात करें तो स्वरा भासकर की आखिरी फिल्म विरेदी वैडिंग रिलीज हुई थी इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर अच्छी कमाई की थी फिल्म में स्वरा ने एक मास्टरबेशन सीन भी दिया था इस सीन को लेकर स्वरा को सोशल मीडिया पर लभी किया गया था फिल्म में स्वरा भासकर के साथ करीना कपूर, सोनम कपूर और शिखा तसानिया मुख्य भूमिका में थी